नमस्का और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोस्तों आप सभी को पता होगा इन दिनों टीम इंडिया और साउथ अप्रिका के बीच में सीरीज चल रही है जिसमें टीम इंडिया टेस्ट सीरीज हार चुकी है लेकिन इसमें देखने को मिला कि केल रहूल जो केवी हाली में भारत के उपकतान थे उनकी फॉर्म बेहदी सांदार रही लेकिन लास्ट मैच में वो जादा कुछ खास करना सके अब ऐसे में मैं आप सभी को उताने वाला हूँ कि आने वाल दिनों में कैसे केल रहूल के लिए खत्रा बन सकते हैं ये विसफोटक खिलाडी खतरनाग बल्लेवाजी में है ये माहिर दोस्तो भारत के सुपरिस्टार खिलाडी में सुमार केल रहूल ने पिछले कुछ सालों में टीम इंडिया में अपनी जगे पक्की कर ली है रहूल ने दुनिया के हर कोने में रन बनाए हैं और वो भारत के लिए तीनों ही फॉर्मेट में बड़े मैच बिनर सावित हुए हैं रहूल जब किरिश पर होते हैं तब टीम इंडिया के जीतने के चांसिस बढ़ जाते हैं लेकिन आईपियल और घरेलू किर्केट में धमाकेदार परदर्सन करने वाले कई युवा खिलाडियों ने सभी का ध्यान अपनी और खीच लिया है ऐसे में ये खिलाडी रहूल के करियर के लिए खत्रा भी सावित हो सकते हैं तो आईए जान लेते हैं वो कौन है खिलाडी नमबर वन पर है पिर्थुसो पिर्थुसो अभी काफी युवा हैं वो हमेशा ही केल रहूल जैसी तुफानी बैटिंग करते हैं केल रहुल की गैर मौजूद्गी में ये बल्लेवाज ओपनिंग की जिम्यदारी बखुवी समालता है पिर्थिसों के मैदान पर होने से बॉलर्स उनसे खौफ खाते हैं वो अपनी बल्लेवाजी से कैसा गदर मचा सकते हैं इसका नजारा हम सभी IPL में अल्रेडी देख चुके हैं उनके विसफोटक परदर्सन को देखते हुए दिल्ली कैपिटल्स ने उन्हें रिटेन किया है ये युवा ओपनर बल्लेवाज मैदान पर आते ही गेंदवाजों के उपर अपने धाकड श्ट्रोक के द्वारा धावा बोल देता है पिर्थी सोने अंडर 19 में अपनी ही कपतानी में टीम को वर्ल्ड कप दिलाया था आने वाले समय में वो केल राहूल के करियर के लिए बड़ा खत्रा सावित हो सकते हैं नमबर दो पर हैं रित्रॉाज गायकवाड रित्रॉाज गायकवाड आईपिल 2021 की खोज रहे हैं उन्होंने आईपिल में ऐसी तुफानी बैटिंग की है जिसे देखकर विपक्षी के इनवाजों ने अपने दांतों तले उंगलियां दवाली हैं रित्रॉाज गायकवाड ने अपने दम पर चेन्नई सुपर किंग आईपिल 2021 का खिताब दिलाया था वही आईपिल 2021 में CSK की तरफ से सबसे आदर रन बनाने वाले बल्लेवाज भी ये रहे थे उन्होंने 16 मैचों में ही 636 रन बनाये थे औस्टिलिया के खिलाब गाबा टेस्ट मैच में उन्होंने सांदार 91 रनों की पारी खेली थी वो न्यूजिलेंड के खिलाब भी इस युआ उपनर बल्लेवाज ने जम कर रन बरसाये थे सुमन ने टीम इंडिया में अपनी जगें पक्की कर ली है गिल ने 10 टेस्ट मैचों में 508 रन बनाये है सुमन आईपियल में केक्यार की तरफ से खेलते हैं और इस धाकडब बल्लेवाज ने आईपियल में धेरो रन भी बनाये है तो ये तीन खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि आने वाल दिनों में केल राहूल की जगें लेने की पूरी तरह से कोसिस करेंगे और इनसे केल राहूल को आने वाल दिनों में बड़ा खत्रा भी हो सकता है इसे में केल रहुल को अपनी जगे बचाने के लिए लगतार परफॉमेंस करना होगा तो यही था इस वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे स्वेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद